आपका स्वागत है हमारे channel terrace garden with adenium में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, क्या हमें जून के फर्स्ट वीक में Adenium Ki Cutting करना चाहिए। तो अब हम वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता हो तो उसे लाइक करें और शेयर करें। तो अब हम वीडियो शुरू करते हैं। क्या जून में, जून के फर्स्ट वीक में हमें Adenium में कटिंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो आगे वीडियो में देखते हैं हम। जून के स्टार्टिंग में या कहें तो जून के फर्स्ट वीक में मानसून आने के पहले हम Adenium में हल्की काट छाट कर सकते हैं। जैसे देखिए आप इस प्लांट में इसकी ब्रांचेस कितनी बड़ी हो गई हैं और लटक भी रही है, और यही ब्रांच यदि बारिश आने के बाद इस पे यदि पानी भी लगता है तो यह पूरी ब्रांच लटक जाएगी या टूट जाएगी। इसलिए हमें इन ब्रांच की कटिंग करना ज़रूरी है। और कटिंग करने से एक तो हमारा प्लांट और बुशी होगा और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। अब देखिए यह प्लांट कितना अच्छा लग रहा है। और यदि इसमें अपन कटिंग नहीं करते, एक तो इसमें पानी के कारण, और यदि इसमें फ्लावरिंग होती तो भी यह ब्रांच पूरी लटक जाती, क्योंकि बारिश में वैसे ही प्लांट में बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। ये देखिए, ये प्लांट भी देखिए आप, इनकी ब्रांच भी बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई थी तो इसे भी मैंने काट दिया है। तो हमें उन ब्रांचों को हम इसमें से काट छाट कर सकते हैं जो एक तो बहुत बड़ी हो गई हैं। ब्रांचें बड़े होने का कारण, क्योंकि ज़्यादा गर्मी होने के कारण एक तो हम प्लांट में डेली पानी दे रहे थे और धूप से बचाने के लिए हमने कुछ प्लांटों को ग्रीन नेट के नीचे भी रख दिया था, तो इस कारण भी प्लांट की ब्रांचें ज़्यादा बढ़ गई थी। तो जिन प्लांट जिन प्लांट की ब्रांचें ज़्यादा बड़ी हो गई थी, हम सिर्फ उन्हीं प्लांट की ब्रांचेस कट कर रहे हैं,
क्योंकि बारिश के समय वैसे ही प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं और यदि हम इस समय इन ब्रांचों को कट नहीं करेंगे तो यह और ज़्यादा बढ़ जाएंगी और बहुत ज़्यादा झुक जाएंगी। देखिए आप इस, इस प्लांट में भी देखिए आप, इसकी ब्रांचेज भी कितनी बड़ी हो गई हैं। तो इसे भी हमने कट कर दिया है। और एक बात का ध्यान रखना है हमें, जो भी ब्रांच हम कट कर रहे हैं उस जगह कट पोर्शन पर हमें फंगिसाइड पाउडर
थोड़े से पानी में घोल के उसका पेस्ट बनाकर कट पोर्शन पर ज़रूर लगाना है। ये देखिए, ये मेरे एक साल के प्लांट हैं। ये देखिए, इनमें भी कितनी सारी ब्रांचेज हैं। और ये तो छोटे प्लांट होने के कारण मैंने इन्हें ग्रीन नेट के नीचे ही रखा था और अभी भी ग्रीन नेट के नीचे ही रखे हैं। अब मैं इनका एक आध दो दिन में इनका ग्रीन नेट भी हटा दूंगा। तो ये देखिए, इनमें भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ हुई है, इसलिए मैंने इनकी भी ब्रांच कट कर दी है। इसी तरह मैं इन सब प्लांटों की भी ब्रांचेस कट कर दूंगा। एक तो हमें कटिंग के पहले कुछ सावधानियां रखनी है। पहली तो कटिंग के एक दिन पहले से हमें प्लांट में पानी नहीं देना है और कटिंग के अगले दिन भी हमें प्लांट में पानी नहीं देना है। कटिंग पोर्शन पे, कट पोर्शन पे हमें फंगिसाइड पाउडर लगाना है। और अब हम जो हमारे बड़े प्लांट हैं उसको तो हमने एक वीक पहले से ही ग्रीन नेट से बाहर कर दिया है, और जब हमारे छोटे प्लांट हैं इन्हें भी हम ग्रीन नेट से बाहर कर देंगे, क्योंकि अब धीरे-धीरे टेम्परेचर कम होता जा रहा है। और यदि हमारे प्लांट ग्रीन नेट में लगे रहेंगे और उनमें धूप नहीं लगेगी तो वो ऐसे ही ग्रोथ करेंगे और वो आने वाले आगे टाइम में अच्छी फ्लावरिंग भी नहीं करेंगे। ये कट पोर्शन पर इसी तरह जो सब, जो भी प्लांट हमने कट करे हैं उनमें समी में हमें फंगिसाइड पाउडर का पेस्ट लगा देना है। और एक बात का और ध्यान रखना है, जब भी हम प्लांट में कटिंग कर रहे हैं उसके एक या दो दिन के बाद हमें प्लांट, एक तो प्लांट की जो भी उसमें खरपतवार या घास वास या जो भी कोई दूसरा प्लांट लगे हैं उनको हटा देना है। और उसके अंदर हमें जो हमने पहले प्लांट की कटिंग के समय जो हमने मिक्सचर तैयार करा था वो हमें इसमें डालना है, जिसकी लिंक मैं
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में
दे दूंगा, जिसके अंदर हमने 70% कंपोस्ट, Twenty percent bone meal, ten percent नीम खली, उसके अंदर थोड़ा सा फंगिसाइड पाउडर और N P K nineteen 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 ten percent, इन सब मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करके एक एक मुट्ठी जो भी प्लांट में हम कटिंग कर रहे हैं उनमें डाल के सॉइल मिक्स कर देना, सॉइल में मिक्स कर देना है और ऊपर से हमें वाटरिंग कर देना है।
इससे हमारे प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचें निकलेगी और ज़्यादा फ्लावरिंग होगी।
इस बात का और ध्यान रखना है कि हमारे प्लांट के ऊपर
जो हमारा कट पोर्शन है उसके ऊपर 10 से 15 दिन पानी नहीं लगना चाहिए। और यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.